हेलो टू एवरीवन, जय हिंद। सो, आज आपकी पहली क्लास है और ये जो क्लास है ये पेड क्लास है। इस क्लास के अंदर हम लोग पूरा प्रॉपर तरीके से डिस्कशन करने वाले हैं अपने हिस्ट्री सब्जेक्ट के ऊपर। जनरली बच्चा जो है हिस्ट्री सब्जेक्ट को देख के बेचारा परेशान सा हो जाता है कि यार ये जो सब्जेक्ट है ये बड़ा मुश्किल है, कितना डिटेल पढ़ना है, कितनी किताबें पढ़नी है, कई सारी ऐसी वर्ड्स होते हैं जो समझ ही नहीं आते, राइट। सो पहली बात तो ये है, आज हमारी फर्स्ट क्लास है, मैं आप सभी से चाहता हूं कि वो जो जुनून है फौज को ज्वाइन करने का, वो एक बार जय हिंद बोल के आप शुरू कीजिए अपने जुनून को। और मैं मेक श्योर करूंगा कि ये जो हमारा आ, ये जो पूरा का पूरा हमारा टाइम चलेगा जिसमें हम लोग अपना सिलेक्शन लेंगे रिटन एग्जाम के अंदर, वो मैं इंश्योर करूंगा कि आप पूरे मोटिवेट तरीके से पूरा का पूरा प्रोसेस मेरे साथ जर्नी जो है पूरी करेंगे और हम लोग रिजल्ट लेकर आएंगे। ये मैं आपको पक्का करूंगा। मैं जितना भी आपको कंटेंट पढ़ाऊंगा, हिस्ट्री हो चाहे जो सब्जेक्ट हो, उसके अंदर हर एक स्लाइड के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि बेटा इतने इतने क्वेश्चंस ऐसे ऐसे पूछे गए हैं और ऐसे ऐसे पूछे जाएंगे, राइट। तो जो जो मैं चीज़ें बताऊंगा उसको आपने बहुत ध्यान से, संतुष्टि से सुनना है। और एक चीज़ और बताता हूँ, डिफरेंस यहाँ पे आता है किसने आगे बढ़ना है, किसने सिलेक्शन लेनी है। 10 लाख बच्चा जो है आपका CDS AFCAT exam देता है, है ना, और जो बाकी फौज के एग्जाम होते हैं उसमें और बच्चा बढ़ जाता है, लेकिन सिलेक्शन कितनों का होता है, बहुत गिने चुने लोगों का होता है। क्यों होता है? क्योंकि उनको पता है कि अगर ये रास्ता है तो मुझे पूरी शिद्दत के साथ उस रास्ते पे चलना है और बहुत मेहनत से अपना ये जर्नी को तय करना है। सो मेहनत कराने के लिए मैं रेडी हूँ, आपने सिर्फ मेरे साथ चलना है, क्लास डेली अटेंड करनी है। मैं आप सभी को welcome करता हूं अपनी फर्स्ट क्लास के अंदर। और मैं आपको थोड़ा सा थोड़ा सा आइडिया बता देता हूं कि जो हमारा हिस्ट्री सब्जेक्ट है, आपका CDS एग्जाम है, राइट। आप CDS में चाहे आप ओटीए में जा रहे हैं, आईएमए में जा रहे हैं या एएफए में, आईएनए में जा रहे हैं, या आप एफकैट के द्वारा जा रहे हैं, आपको जीके पेपर तो देना पड़ता है, जनरल नॉलेज पेपर देना पड़ता है, जिसके अंदर आपका हिस्ट्री सब्जेक्ट होता ही होता है। अंडरस्टूड? सो आप ये याद रखिए कि अगर आपका जीके पेपर है तो या फिर जनरल अवेयरनेस का पेपर है तो उसमें आपके सवाल जो है अकॉर्डिंग टू एग्जाम पूछे जाएंगे, राइट। अब कोई बच्चा है जो यहाँ पे बोलेगा कि सर ये एफकैट का तो हम तो बहुत लिमिटेड पढ़ते हैं, हमें तो एफकैट के अंदर इतना नहीं पूछा जाएगा। तो बेटा एफकैट के अंदर जैसे जैसे सवाल पूछे जाएंगे वो वैसे वैसे सवालों को मैं पूरा इंक्लूड करूंगा।
राइट। और जो बच्चा यहाँ पे एफकैट की तैयारी कर रहा है, CDS की तैयारी कर रहा है, मेक श्योर कि you will definitely going to clear the subjects जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो आपके सब्जेक्ट्स होंगे, चाहे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, जनरल स्टडीज का कोई भी सब्जेक्ट हो। अंडरस्टूड? तो अभी ज़्यादा बात हम लोग करेंगे नहीं, हम लोग अब मुद्दे पे आ जाएंगे। That is, मुद्दा क्या है? मुद्दा यह है कि जो हमारी हिस्ट्री है उसके अंदर तीन पार्ट्स में हम लोग हिस्ट्री डिवाइड करते हैं, राइट। इसमें ancient history, medieval history and modern history, right. ये तीन सेक्शंस होते हैं हिस्ट्री के। अब बच्चा ये बोलता है कि सर मॉडर्न हिस्ट्री हमने ज़्यादा पढ़नी है, एंशिएंट और मेडिवल तो छोड़ देंगे तब भी चल जाएगा। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है बेटा। आपको अगर आपके पास अच्छा टाइम है, तीन चार महीने हैं, पाँच महीने हैं, तो आप हर चीज़ को अच्छे से पढ़ो, शॉर्टकट इस्तेमाल मत करो, ताकि आप जो है मेरिट लिस्ट में नाम लेकर आओ, क्योंकि रिटर्न के भी एग्जाम जो होते हैं मार्क्स जुड़ते हैं आगे जाके, राइट। तो हम लोग ना एंड वाली चीज को भी मद्देनजर रखते हुए सोचेंगे कि मेरिट लिस्ट में नाम कैसे लाना है, राइट। चलो, सो आज के क्लास के अंदर हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री की बात करेंगे। एंशिएंट हिस्ट्री के लगभग लगभग बारह लेक्चर्स हैं जो मैं बारह लेक्चर्स के अंदर, मतलब बारह घंटे के अंदर एंशिएंट हिस्ट्री में आपको पूरी कंप्लीट कराऊंगा। इसके आगे नहीं जाना, इसके पीछे नहीं जाना, आपको जितना कंटेंट होगा उतना आपने मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है, ठीक है, चाहे वो CDS है, चाहे वो एफकैट है, चाहे कोई भी एग्जाम है। अंडरस्टूड? सो आज की एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर हम लोग आज बात करेंगे सबसे important topic, that is Sindhu घाटी सभ्यता। Now number one point is, मेरा ये जो लेक्चर होगा वो हिंदी में भी होगा, इंग्लिश में भी होगा, राइट। दूसरी बात यह है कि इस लेक्चर में जो मेरे किताबें हैं वो वो किताबें हैं जो आपको जो एक्चुअली एग्जामिनर कंसिडर करता है। जैसे एनसीईआरटी की किताबें होती है ना, तो जो एनसीईआरटी की किताबें हैं उसमें जो लिखा है वो पत्थर की लकीर है, उसको कोई गलत नहीं घोषित कर सकता है। अंडरस्टूड? तो मैंने वहीं से कंटेंट उठाया है और आपको पीवाईक्यूज के द्वारा भी मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा कि सवाल निकाला कैसे जाता है। You understood? चलिए, सो संतुष्टि से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। हमारा जो फर्स्ट टॉपिक होने वाला है that is Indus valley civilization, Sindhu घाटी सभ्यता। नाउ सिंधु घाटी सभ्यता मतलब मैं आपको बताऊं कि ब्रिटिशर्स जो थे ना, ब्रिटिशर्स वो जब अंग्रेज ब्रिटिशर्स हमारे देश पे राज करने के लिए आए थे ना, तो बेटा वो हमारे को ना इस तरीके से समझते थे कि यार हम तो ना अनपढ़ लोग हैं, हम लोग ना बहुत अंधविश्वासी लोग हैं और हमारे को कुछ भी नहीं आता है, हमें हमारे हमारे पास कुछ भी नहीं है, ना साइंस है ना टेक्नोलॉजी है। हमें इस दृष्टि से वो लोग देखते थे। कौन देखता था? अंग्रेज देखता था। लेकिन जब अंग्रेजों ने ये पाया कि यार इस जगह पे हिंदुस्तान के अंदर एक ऐसी भी जगहें हैं, मतलब उन्होंने एक्सकैवेशन किया, मतलब खुदाई करना शुरू किया, तो खुदाई पे उनको कुछ ऐसे अवशेष मिले, एविडेंसेस मिले, जो उनके मतलब उनको जो है एकदम शौक में लेकर आ गए। और वो जो उन्होंने खुदाई की, उस खुदाई से उन्हें पूरा का पूरा एक सभ्यता मिल गया। सभ्यता, वो सभ्यता कौन सी थी? Indus valley civilisation. इस सभ्यता में मैं आपको बच्चों बताता हूं कि ये सभ्यता फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन थी। फर्स्ट सवाल तो आपसे यही पूछा जाता है कि फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन कौन सी है? इंडस वैली सिविलाइजेशन है। अंडरस्टूड हो गया। अब ये जो फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन है क्यों है, ये हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि जो सुविधाएं, जो व्यवस्था, जो एडमिनिस्ट्रेशन इस सभ्यता में थी वो शायद आज मैं बोलूं तो आज हमारे देश के अंदर भी नहीं है, है ना। तो ये उस टाइम की सबसे बेहतरीन सभ्यताओं में से एक थी। अंडरस्टूड। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। It was the greatest civilization of the world. Understood, right. और ये सभ्यता जो थी वो अर्बन अर्बन सिविलाइजेशन थी, मैंने आपको समझाया ना, राइट। तो यहां से क्वेश्चन नंबर वन आपका पूछा जाएगा। पूछा क्या जाएगा कि Indus valley civilization was a rural civilization. तो आप क्या आंसर देंगे मुझे बताएंगे कि Indus valley civilization was a rural civilization, yes और नो? आंसर दीजिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, राइट। चलिए नेक्स्ट हम लोग पॉइंट पढ़ते हैं। नाउ यहां से <clears throat> यस, यहां से एक सवाल आपका पूछा गया था आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, CDS में, आपको अगर याद हो तो मैं आपको बता दूंगा। Yes, Indus valley civilization was a urban civilization, तो ये सही है। जो मैंने बोला रूरल तो वो गलत है। अंडरस्टूड। चलो यहां से बात करते हैं। देखिए इस सिविलाइजेशन के बारे में जो अंग्रेज थे उन्होंने खुदाई किया है ना, एक्सकवेशन किया, अलग अलग जगहों पे उनको सभ्यता के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एविडेंसेस मिले। उन एविडेंसेस में जो सबसे महत्वपूर्ण एविडेंस है, सबसे इंपॉर्टेंट एविडेंस है, वो है सील। क्या है वो? Seal, right, that is seal. और सील कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिलती है। This is the Harappan seal, right. अच्छा, इस सील में आपको क्या देखने को मिल रहा है? इस सील में आपको देखने को मिल रहा है ये है animal, this is animal. Animal का यहाँ पे पिक्चर है और ये कुछ साइंस हैं जो आपको देखने को मिल रहे हैं, राइट। तो सवाल क्या पूछा गया था पेपर के अंदर कि हड़प्पन सील जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे कमाल की चीज है, राइट। तो कमाल की चीज के लिए क्या वर्ड यूज किया गया? Most distinctive artifact of the Harappan civilization. Same to same line जो है बच्चों पूछी गई थी आपके पेपर के अंदर, right. So Harappan seal is possibly the most distinctive artifact of the हड़प्पन या इंडस वैली सिविलाइजेशन, राइट। देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर अलग अलग टाउन्स थे, है ना। जैसे हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान में भी तो बहुत अलग अलग सिटीज हैं, टाउन्स हैं, तो वैसे ही सिविलाइजेशन के अंदर जो है अलग अलग टाउन्स थे, जैसे हड़प्पा हो गया, मोहनजोदारो हो गया, बनावाली हो गया, जो कि आगे हम लोग पढ़ते रहेंगे, राइट। तो ये आपने याद रखना है, Harappan seal is possibly the most distinctive artefact of the Indus Valley civilization. इस सील में आपको क्या मिलेगा? एनिमल की आकृति देखने को मिलेगी, प्लस आपको साइन देखने को मिलेंगे। अच्छा, ये जो साइन है ये आपको दिख रहा है, ये थोड़ा क्लैरिटी नहीं दिख रही होगी, बेसिकली आप जब पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। तो ये जो साइन है, these are the signs which are which are which are undeciphered, which are undeciphered. Undeciphered का मतलब क्या हुआ? Which are undeciphered. अब ये वर्ड क्या हुआ? अनडेसिफर्ड का मतलब होता है जो अभी तक भी पढ़े नहीं गए, समझे नहीं गए। Understood? So this is also very important. आपसे पूछा जाएगा हड़प्पन सील का जो साइंस है वो डेसिफर्ड है, पढ़े गए हैं, नहीं अभी तक भी पढ़े नहीं गए। अंडरस्टूड हो गया? तो यहां से आप याद रखिएगा कि हड़प्पन सील बड़ी कमाल की चीज थी। ये हड़प्पन सील का एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बताऊंगा, याद रखिएगा, that is it was made up of stone. ये किससे बनी हुई थी? ये पत्थर से बनी हुई थी, लेकिन वो पत्थर जो था वो पत्थर सॉफ्ट पत्थर होता था। It was a soft stone, जिसका नाम क्या था जो आपने याद रखना है, that is steatite. That was steatite, right. This this can be asked, ये अच्छा सवाल है जो बन सकता है। तो पूछा जाएगा कि Harappan seal was made up of made up of lapis lazuli, मतलब वो तो मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगा, लेकिन नहीं, Harappan seal was made up of stone, जिसको कहते थे हम लोग दिस. अंडरस्टूड? तो याद रखिएगा, दो तीन सवाल यहां से बनेंगे हमारे। नाउ ये पूरा का पूरा जो आपको देखने को मिल रहा है, ये पूरा का पूरा अलग अलग टाउन्स हैं, अलग अलग शहर हैं of Harappa of Indus Valley civilization. You understood? ये अलग अलग जगहें हैं, राइट? अब ये जो अलग अलग जगहें हैं, इसमें से कौन कौन सी जगहें हैं जो हमें अपने दिमाग में रखनी है, राइट? क्योंकि यहां से शायद शायद हमें पूछा जा सके कोई सवाल, राइट? अब देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये सारा दिस इज गुजरात वाला एरिया है ना, ये सारा पाकिस्तान आ गया, राइट? और ये है हमारा प्यारा भारत, है ना। इतना जो है ये आप देखेंगे तो ये बेसिकली बाउंड्री है इंडिया और पाकिस्तान की। अंडरस्टूड? नाउ ये जो इंडिया और पाकिस्तान की बाउंड्री है, इसमें आपको कुछ ऐसे एरियाज मिल जाएंगे सिंधु घाटी सभ्यता के जो भारत देश में है, और कुछ ऐसे मिल जाएंगे जो पाकिस्तान में है।
और कुछ ऐसा भी होगा जो आपको अफगानिस्तान में मिलेगा। जो अफगानिस्तान में मिलेगा वो हम लोग स्पेशल याद रखेंगे, है ना। उसका नाम क्या है? शोरतुगाई, आगे बताऊंगा उसके बारे में, ठीक है। अच्छा, मोटे मोटे जो टाउन्स थे, मेन मेन टाउन्स, उनके बारे में मैं अभी आपको दिखाता हूं, राइट। जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले है हड़प्पा। हड़प्पा की शुरुआत सबसे पहले हुई थी, राइट। अच्छा बेटा, मैं आपको ना वैसे नहीं समझाऊंगा कि मतलब जो ऐसा स्टैटिक होता है ना कि स्टैटिक में हड़प्पा इस साल एक्सकावेट किया, इसने किया, वो सारा हम लोग एंड में कर लेंगे। उसको तो क्या करना है, उसको रट्टा ही मारना है, है ना। वो तो आप घर पे भी खुद भी कर लोगे। लेकिन जब हम लोग स्टोरी फॉर्म में सारी चीज़ें करेंगे ना, उसके बाद आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको पता लग जाएगा कि ये हड़प्पा इस साल क्यों एक्सकावेट हुआ, ये हमने जानना है। और इसको जानने के लिए आपको कोई बहुत रॉकेट साइंस करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा मेरा एक्सपीरियंस जो है आपको हेल्प करेगा, है ना। बस टिक के आपने पढ़ना है, समझना है, राइट। हड़प्पा आपको क्लियर हो गया, understood. Now this is Mohenjodaro, this is Mohenjodaro. Harappa कहाँ पे है बताओगे? आंसर देना, हड़प्पा कहाँ पे है? मैं कमेंट सेक्शन सबके चेक कर रहा हूँ और एक एक बच्चे का मेरे को दो चार दिन के अंदर नाम भी याद आ जाएगा, हो जाएगा। तो सबके सब मुझे बताएंगे कि हड़प्पा एग्जैक्टली कहाँ पे है। अंडरस्टूड। मोहनजोदारो कहाँ पे है, ठीक है। ये दो टाउन्स आपको क्लियर हो गए, राइट। अब नेक्स्ट यहाँ पे है धोलावीरा, ठीक है। धोलावीरा अपना गुजरात में, याद रखिएगा। अच्छा, मैं ना अभी आपको क्या कह रहा हूं, अभी आप ये जो नागेश्वर है, ये जो नागेश्वर है ना, एग्जैक्टली कोस्टल एरिया है, एग्जैक्ट कोस्टल एरिया है। मैप से हमें याद तो रह सकता है ना थोड़ा थोड़ा, तो याद रखना पड़ेगा। कोस्टल एरिया है नागेश्वर, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद ये भी कोस्टल एरिया है लोथल, याद रख सकते हैं लोथल। और इसके बाजू में है रंगपुर, ठीक है, थोड़ा सा इतना याद रखिएगा, राइट। तो आपका हड़प्पा कहाँ पे है? पाकिस्तान के अंदर। मोहनजोदारो पाकिस्तान के अंदर, चन्हूदारो जो है वो पाकिस्तान के अंदर है, राइट। उसके बाद कालीबंगन जो है दैट इज इन राजस्थान, मतलब इंडिया के अंदर, अंडरस्टूड। सो ये मोटे मोटे कुछ एरियाज हैं जो मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। अभी इनको देख के हैरान परेशान नहीं होना, सारे एक दिन में रट्टा नहीं मारेंगे या याद नहीं रखेंगे, सिर्फ इनको आज पढ़ेंगे पढ़ेंगे, understood. Now this is Manda, ये है मांडा, ठीक है। अब मांडा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं आपको बताऊंगा आगे, बस आप इसको बस या देख लीजिए कि मांडा मैंने पढ़ा हुआ है और कुछ ऊपर की तरफ है, मतलब नॉर्थ साइड में है, बस इतना आपने याद रखना है, क्लियर। अब देखिए मोटे तौर पे आपने ये सारे जो है चीजें देख ली हैं, राइट। शुरुआत करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की। तो जैसे शुरुआत होती है ना किसी जगह की, है ना, तो वो जगह जो है, जैसे आप आज के टाइम पे बैंगलोर देखते हो, आज के टाइम पे गुड़गांव देखते हो, नोएडा देखते हो, है ना, या आप मुंबई देखते हो, इनकी शुरुआत कैसे हुई होगी? इनकी शुरुआत कोई ऐसे जो आज के टाइम पे हम लोग देख रहे हैं वैसे तो नहीं हुई होगी। इनकी शुरुआत हुई होगी कि बेसिकली ये लोग, ये जो एरियाज हैं जो आज के टाइम पे सिटीज़ हैं, ये बेसिकली कोई खेती करता होगा, कोई वहाँ पे आ, कोई बोट चलाता होगा, कोई मछुआरा होगा, इस तरीके से इनकी शुरुआत हुई होगी। अंडरस्टूड? तो वैसे ही सिंधु घाटी सभ्यता जो कि अर्बन सिविलाइजेशन थी, है ना, मैंने आपको बोला ना it was the urban civilization. तो ये अर्बन सिविलाइजेशन एकदम से नहीं बनी, इसके भी फेजेस थे, है ना, इसके भी फेजेस थे। तो ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है, शुरुआत में छोटी छोटी बस्तियां यहाँ पे थी, small settlements were there, right. और ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है ये तीन फेजेस में हमें पढ़ने को मिलती है, तीन फेजेस में। अब आपको मैं एक ट्रिक बता दूंगा और वो ट्रिक जो है आप पूरा का पूरा जहां पर भी आपको दिखेगा कि बहुत एडवांस डेवलपमेंट है, वहां पे आप बोलोगे ये पक्का इस चीज से रिलेट करती है। जैसे फॉर एग्जांपल बताता हूं, इंडस इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है it was divided into three sections, understood. सबसे पहले अर्ली हड़प्पा या अर्ली इंडस वैली सिविलाइजेशन बोल दीजिए। Second one is mature Harappa, mature civilization, and third is later Harappa. You understood this point. Now एक चीज ध्यान दीजिएगा, जो भी चीजें डेवलप्ड चीजें थी, मतलब जिसमें कहते हैं ना सबसे चमचमाती चीजें, जैसे आ, सबसे चमचमाता एक most advance infrastructure, the word is सबसे एडवांस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर आपको कहां पे मिलेगा बताओगे आप? किस फेज में मिलेगा? आप खुद आंसर देंगे। I want answer from all of you, जल्दी बताइएगा, quick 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 answer. Yes, नहीं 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 नहीं, देखो अब दिमाग लगाओ, हमारा जो फेज है, हम लोग बचपन जीते हैं, मेच्योरिटी में आते हैं और फिर अपने बुढ़ापे में आते हैं। तो हमारा जो फेज होता है जोश जुनून और पैसा कमाने वाला, वो कब होता है बताओगे आप? वो होता है मैच्योर्ड फेज में। वो कब होता है? वो मैच्योर्ड फेज में। तो आपको कोई भी डेवलपमेंट, कोई भी डेवलपमेंट जो सबसे टॉप डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगी, जो आगे हम लोग पढ़ेंगे, वो सारी आपको मैच्योर फेज से रिलेट लिंक्ड होंगी, मैच्योर फेज से लिंक्ड या रिलेटेड होंगी। You understood? सो बस ये छोटी सी बात थी जो मैंने आपको बताई। अब आपको ये दिमाग में रखनी है और आगे जितना भी चीजें पढ़ेंगे उससे रिलेटेड पढ़ेंगे, राइट। चलिए, तो शुरुआत में क्या होता था? शुरुआत में तो देखिए, मतलब अर्ली फेज की बात कर रहे हैं, शुरुआत में क्या है, जो ये जो छोटे छोटे टाउन्स होते थे, यहाँ पे जो लोग रहते थे, ये बेसिकली अपना जीवन पालन करते थे। ऐसा नहीं कि कमर्शियलाइजेशन, मतलब जो खेती कर रहे हैं वो बेच भी रहे हैं, नहीं, शुरुआत में बस सबसिस्टेंस, है ना, सबसिस्टेंस दैट मीन्स अपना ही निर्वाह कर रहे हैं। अब क्या इसमें से सवाल पूछा जा सकता है? देखिए इसमें से ज्यादा कुछ सवाल नहीं पूछेगा, बट फिर भी आ, इसमें देखते हैं क्या क्या वो लोग खाते थे, उनका अनाज क्या था, इंपॉर्टेंट है। देखिए उनकी जो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स और एनिमल्स होते थे वो क्या क्या होते थे फूड के लिए, राइट। इसमें सबसे पहले charred grains and seeds like barley, millets, wheat, lentil, sesame and chickpea, ये आपको देखने को मिलता है। दैट मीन्स जले हुए अनाज, जले हुए अनाज का हमें जो है एविडेंस मिलता है। अब आपसे पूछा जाएगा जला हुआ अनाज, है ना, चारेड ग्रेन, ये the evidences of charred grains are found in Harappa civilization. आप बोलेंगे बिल्कुल, क्योंकि ये हमने पढ़ा है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है सवाल, ठीक है। कौन कौन से फूड होते थे जो मिलते थे वहां पे, है ना। तो ये फूड, ये इस पे सवाल पूछा गया है, इस पे सवाल पूछा गया है कि आपको जौ, बाजरा, गेहूं, दाल, तिल और चना जो है इनके भी बीज मिले हैं, है ना। क्यूरोसिटी वाली बात है, उत्सुकता है कि यार ये लोग खाते क्या थे, इंपॉर्टेंट है, हाँ इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल है भाई। और देखो अब यहां से याद रखना, बहुत क्लियर मैं आपको बता रहा हूं, दैट इज यहां से बहुत सिंपल चीज निकलने वाली है एग्जामिनर के लिए। Millets are found from sites in Gujarat and rice is rare. You understood? अब देखो जो मिलेट्स है, मिलेट्स का मतलब क्या हो गया, जो आपका <clears throat> बाजरा है वो आपको गुजरात की साइड से मिलता है, ठीक है, गुजरात की साइड से आपको बाजरा मिलता है। और राइस जो है, बिल्कुल राइस भी मिलता है, रंगपुर में राइस मिलता है, रंगपुर में राइस मिलता है एंड लोथल में राइस मिलता है, लोथल में राइस मिलता है। आपको मैंने लोथल और रंगपुर दोनों आगे पीछे ही साइड दिखाई थी, है ना। तो वहां पे आपको राइस मिलता है, राइस मिलते हैं एविडेंसेस, लेकिन राइस जो है वो अबंडेंस में नहीं बल्कि रेयर राइस मिलता है, मतलब बहुत कम क्वांटिटी में राइस मिलता है। समझ आ रहा है? तो ये याद रखिएगा, ये याद रखिएगा, ये हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट डाउन करना है, यहां से सवाल बनेगा, ठीक है। चलिए ओके, नाउ हमने एग्रीकल्चर देख लिया भाई कि ये ये पैदा करते थे। अब एनिमल, जानवर कौन से रखते थे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, all developed infrastructure was in mature phase. Yes, all developed infrastructure was in mature phase, क्योंकि लेटर फेज में तो भैया कोई बाढ़ आपदा वगैरह आ गए और उनका सारा जो है धीरे धीरे तहस नहस हो गया, या फिर किसी विदेशी बाहर इंडो आर्यंस ने अटैक करना शुरू कर दिया, तो इसीलिए वो ख़त्म होना शुरू हो गए। लेकिन मेच्योर फेज ऐसा फेज था जहां पे सारा डेवलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, रेयर क्यों था? रेयर इसी, देखो रेयर था। क्यों? क्योंकि जो हिस्टोरियंस है वो कह रहे हैं रेयर है। रेयर क्यों कह रहे हैं? क्योंकि उनको एविडेंसेस इतने ज़्यादा नहीं मिले, है ना। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि राइस जो है वो बहुत ही कम उनको मिले हैं, राइट। तो हिस्टोरियन कहते हैं कि राइस कम मिले मतलब राइस की खेती कम होती थी, इस तरीके से वो आइडिया लगा रहे हैं, अनुमान लगा रहे हैं। अंडरस्टूड? ठीक है। अब देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that is Harappa animals bone, है ना। अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एनिमल बोन्स हमें मिलते हैं हड़प्पा के साइट से। कौन कौन से एनिमल्स बोन्स हमें मिलते हैं? जैसे शीप हो गया, गोट हो गया, बफेलो हो गया, पिग, पिग हो गया, मतलब भेड़, बकरी, भैंस और भैंस और सुअर, राइट। तो ये आपने याद रखना है कि ये एनिमल्स हमें मिले हैं। इनफैक्ट हमें क्या है, आ, इन चीज़ों से मतलब एनिमल बोन्स अगर हमें मिलते हैं, याद रखिए अगर हमें एनिमल बोन्स मिल रहे हैं तो ये क्या दिखता है? ये दिखता है कि ये लोग जो थे पशुपालन करते थे। अब सवाल सीधा पूछा जाएगा कि हड़प्पन सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो पशुपालन नहीं करते थे या पशुपालन करते थे तो किसका करते थे, ये भी पूछा जा सकता है। आपको एक स्टेटमेंट दे दी जाएगी, which of the following animals were domesticated in the Harappan civilization, है कि नहीं? तो बनेगा वहां पे सवाल, बिल्कुल बनेगा। तो ये सारे एनिमल्स थे जिनका डोमेस्टिकेशन होता था, जिनका डोमेस्टिकेशन होता था। अंडरस्टूड? तो क्लियर हो गया आपको ये सब? ओके नाउ हाँ जी बताइए, एवरीथिंग is clear? और एवरीथिंग जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, मैं चाहता हूं आप एक बार फटाफट मुझे बताइए कि सब क्लियर है कि नहीं है। <clears throat> एवरीथिंग is clear और not, just मुझे फटाफट बताओ। <clears throat> सर एक लास्ट पॉइंट बताइए। अच्छा ठीक है, लास्ट पॉइंट बताता हूँ ना, ओनली मैप लोकेशन, ओके <clears throat> चलो कोई बात नहीं, ठीक है। यश जो डाउट है वो मुझे बताओ अभी फटाफट बताओ। मैप लोकेशन बताता हूँ दोबारा से। यार मैप लोकेशन को देख के ना टेंशन मत लो, ये मैप्स तो मैं आपको आगे बहुत सारे देखने दिखने वाले हैं, ठीक है। तो वो मैप लोकेशन को आप देख के थोड़े से परेशान ना हो जाना, ठीक है। ऐसे ऐसे बहुत मैप्स आपको दिखाऊंगा और अच्छे से दिखाएंगे हम लोग। एक बार क्रॉप्स के बारे में <clears throat> ठीक है। नाउ मैप लोकेशन में बेटा देखो बड़ा सिंपल है, ये आपको इंडिया पाकिस्तान की बाउंड्री दिख रही है, यहाँ पे आपने अपनी सेवा देनी है एक टाइम पे आके, है ना। यहीं पे आप कंपनी कमांडर बनेंगे, प्लेटून कमांडर बनेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया रहेगा। Now this is Mohenjodaro, understood, this is Harappa, clear. उसके बाद ये अ, इंडिया के अंदर घुसते हैं तो कालीबंगन आ जाता है, कालीबंगन के ऊपर ही आपको बनावाली आ जाएगा, बनावाली आ जाएगा, इसके साइड में आपको राखी गढ़ ही आ जाएगा। मैं आपको ज़्यादा नहीं समझा रहा क्योंकि कोई बात नहीं, आगे पढ़ते जाएंगे इनको, ठीक है। तो हड़प्पा इस तरफ गया, बनावाली, कालीबंगन, राखीगढ़ी। मांडा पूछा जा रहा था यार ये कहाँ पे है, हिमाचल में नहीं, ये तो आपको दिख रहा है ना, ये तो जम्मू कश्मीर के अंदर है। Manda, Manda is in Jammu Kashmir, number one point. Number two point जो आगे बताने वाला था अभी बता देता हूँ। मांडा जो है वो देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक्सटेंट जो देखा जाता है, एक्सटेंट जो है वो क्या है, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो नॉर्दर्न मोस्ट एक्सटेंट है that is Manda only. So this is northern most part of IVC. ऐसा सवाल ये बच्चे वाले सवाल हो चुके हैं क्योंकि ये पहले पूछे जाते थे, अब शायद ही पूछा जाए, लेकिन कर लेंगे हम लोग, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो northern most this was this, है ना। ये लोथल हो गया, मैंने बताया था लोथल के बाजू में रंगपुर है, नागेश्वर हो गया, धोलावीरा, चन्हुदारू एंड अल्टीमेटली मोहनजोदारो, ठीक है। चलो क्लियर। और आपने बोला कि यार ये जो सीड्स वीड्स है ये बताओ यार, देखो barley, millets, wheat, lentil, sesame and chickpea, थोड़ा याद रख लेना, धीरे धीरे याद हो भी जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। और राइस हमें रेयर मिलती है, ये याद रखिएगा। एनिमल बोन्स और ये सारा क्लियर हो चुका है, राइट। अब देखिए यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, ये चीज़ याद रखिए। देखिए मैंने आपको बोला कि जानवरों को डोमेस्टिकेट किया जाता था, पशुपालन किया जाता था, किया जाता था। चलो अब एक चीज़ और याद रखिएगा कि जान जो जंगली जानवर हैं उनकी हड्डियां भी हमें मिली है, राइट। तो ये पूछा जा सकता है कि जो जानवर, जो जंगली जानवर थे उन कौन कौन सी किन किन के बोन्स हमें मिले हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें मिले हैं बोर, डियर एंड घड़ियाल के बोन्स, राइट। जो सूर, सु, सुअर है, हिरन है और घड़ियाल है, उनकी हड्डियां हमें मिली हैं। बेटा ये स्टेटमेंट की फॉर्म में आपका CDS में सवाल पूछा गया था, CDS में पूछा गया था, same to same boar, deer and घड़ियाल। अब एग्जामिनर यहाँ पे घड़ियाल की जगह कुछ भी लिख सकता है यार, काऊ लिख सकता है, उसको तो आसान हो रहा है ना एग्जाम आंसर सवाल बनाना, है ना। बट हमें इस तरीके से पढ़ना पड़ेगा, राइट। ओके, नाउ एक पॉइंट जो आपको थोड़ा सा ध्यान मैं बता देता हूं, that is कि खेती होती थी, बिल्कुल खेती होती थी, अच्छे लेवल पे होती थी, अच्छे लेवल पे होती थी, तभी इतने सारे एविडेंसेस मिले हैं ना हमें, है ना। तो ये जो खेती होती थी ये आ, इसके एविडेंसेस हमें एक तो बीज वगैरह मिल गए, है ना, कि हाँ ये बीज के एविडेंसेस है। दूसरा हमें ये भी मिलता है कि जो सील है, सील को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, जो मैंने आपको बताया ना हड़प्पा का सबसे नायाब चीज क्या है, सील्स। सील से हमने पता लगाया कि यार हड़प्पा में क्या क्या चीजें होती थी। तो जो सील है जिसको हम लोग हिंदी में मोहर कहते हैं, ठीक है, जो मोहरें होती थी वो मोहरों में हमें देखने को मिल रहा है कि सील के ऊपर बना हुआ है बैलों को बोते हुए कुछ आकृति, है ना, बैलों को बोता हुआ कोई पिक्चर सा बना है जिससे हमें लग रहा है, पता लग रहा है कि जो वहां पे बहुत बढ़िया तरीके से खेती होती थी, है ना। तो इस तरीके से याद रखिएगा, है ना। चलिए नाउ अब एक और चीज है, ये आप देख रहे हैं, is it visible to all of you, है ना। तो ये जो टेराकोटा का फिगर है, दिस इज कॉल्ड टेराकोटा का फिगर। अब टेराकोटा क्या होता है, आपको ये टेराकोटा बहुत पढ़ने को मिलेगा एंशिएंट हिस्ट्री में, है ना, टेराकोटा। सो टेराकोटा बेसिकली क्या है, टेराकोटा देखिए मिट्टी होती है, मिट्टी का कुछ शेप बना दिया जाता है, जैसे मिट्टी से मैंने ये बना दिया, राइट, और इसको मैंने भट्टी में डाल दिया, मतलब जो यू नो उसको एकदम गर्म कर दिया इसको, मतलब मिट्टी एकदम सख्त होगी। अब जो इससे निकलेगा, मतलब जो ये बन के स्ट्रक्चर बनेगा, एकदम सख्त सॉलिड स्ट्रक्चर बनेगा, उसको हम लोग टेराकोटा फिगर कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, terracotta figure. You understood, terracotta का फिगर कहते हैं। अब ये जो टेराकोटा का फिगर है ये भी हमें मिला है जो दिखाता है प्लॉग फाउंड, प्लॉग फाउंड मतलब कि हल मिला हुआ है हमें, ठीक है, जो हल जिससे खेती की जाती है वो भी हमें मिला है। अंडरस्टूड हो गया? तो इसको आप पूरे ध्यान से पढ़िएगा। नाउ यहां से सीधा सीधा बेटा सवाल पूछा जाएगा कि जो इरिगेशन प्रैक्टिस थी, मैंने आपको एग्रीकल्चर बताया कि खेती होती थी, है ना, तो खेती के लिए आप भैया सिंचाई भी चाहिए, है ना, कि खेतों में प्रॉपर पानी भी होना चाहिए, तभी तो जमीन जो है आपको प्रोडक्टिविटी देगी, राइट। तो द पॉइंट यहां पे ये आता है कि जो कैनाल्स होते थे, है ना, कैनाल्स वो पाए गए हैं, ठीक है, कैनाल्स पाए गए हैं, वो नहरें जो होती हैं वो पाई गई हैं, बट वो कहाँ पे पाई गई हैं आप बताएंगे? अच्छा मुझे ये बताइए, चलो मैं आपकी एक सिंपल सा टेस्ट ले लेता हूं। हमारे देश में ब्रिटिशर्स के टाइम पे, अंग्रेजों के टाइम पे किस जगह को कैनाल कॉलोनी कहा जाता था? लिखूं मैं यहां पे, किसको कहा जाता था कैनाल कॉलोनी, किसको कहा जाता था? आप में से किसी को पता है? ना मुझे आंसर्स तो मिल रहे हैं। ऋतिक बहुत बढ़िया, अफसा, यश, अभिषेक, या, शिवम, कार्तिकेय, मुंबई, अरे नहीं तिवारी, पप्पू बिल्कुल बिल्कुल, उज्जवल नहीं, गुजरात नहीं, शिवम, बहुत बढ़िया। सो कैनाल कॉलोनी कहा जाता था पंजाब को। क्यों कहा जाता था? क्योंकि पंजाब में बहुत बढ़िया तरीके से अंग्रेजों ने कैनाल सिस्टम सेटअप करके रखा था, मतलब बहुत बढ़िया तरीके से सिंचाई की व्यवस्था। अरे इसीलिए तो पंजाब के अंदर खेती में ग्रीन रेवोल्यूशन आया कि वहां पे कैनाल सिस्टम बहुत तगड़ा था, राइट। लेकिन हम चलते हैं अतीत में, एंशिएंट सिविलाइजेशन में, इन सिंधु घाटी सभ्यता में, तब पंजाब में कोई कैनाल सिस्टम नहीं था। कैनाल सिस्टम अगर आपको मिलेगा वो कहाँ मिलेगा? वही जहां पे मैं अभी आपको बता रहा था, शोरतुगाई। क्या नाम है इसका? शोरतुगाई। थोड़ा सा इसको बोलो, शोरतुगाई, थोड़ा मुश्किल वर्ड है, है कि नहीं? अब ये जो शोरतुगाई है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये आप, आपका जो है कहां पे है? ये अफगानिस्तान में है, ये अफगानिस्तान में है। तो पहला सवाल आपसे पूछा जाएगा कि कैनाल के एविडेंसेस हमें कहां से मिलते हैं, आप क्या आंसर देंगे? आंसर दीजिएगा। और ये जो शोरतुगाई है, दूसरा सवाल आपसे पूछा जाएगा कि आप ये बताइए कि इंदस घाटी सभ्यता, बहुत ध्यान से सुनिएगा, इंदस घाटी सभ्यता का केवल एक ऐसा टाउन बताइए जो इंडिया और पाकिस्तान को छोड़ के तीसरी जगह में है। सिर्फ एक टाउन है जो इंडिया और पाकिस्तान में नहीं है, वो एक जगह तीसरी जगह है, वो है अफगानिस्तान। सो आई होप आपको आंसर, सवाल समझ आ गया होगा। सो, जितने भी टाउन्स हैं इंदस घाटी, इंदस वैली सिविलाइजेशन के, वो सारे के सारे पाकिस्तान में हैं या इंडिया में है, but only one city that is not in Pakistan और India, that is in Afghanistan, that is Shortugai. सीधा आपके लिए बहुत अच्छा सवाल बन सकता है। अंडरस्टूड हो गया। नाउ एक और पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहता हूं, that is, जो कि इसके ऊपर CDS में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखिएगा सवाल पूछा गया था कि धोलावीरा के अंदर, धोलावीरा गुजरात के अंदर मैंने आपको मैप दिखाया था, है ना। सो धोलावीरा के अंदर रिजर्वॉयर आपको मिलेगा, एविडेंसेस ऑफ रिजर्वॉयर। रिजर्वॉयर क्या होता है? जलाशय। जलाशय का मतलब एक बहुत गड्ढा वड्ढा करके उसको जो है गहरा कर दिया जाएगा, ठीक है, और उसमें जो रेन वाटर है वो इकट्ठा होता रहेगा और उस रेन वाटर का इस्तेमाल करते रहेंगे। तो वो आपको सबसे ज्यादा बड़ा जो है वो धोलावीरा में मिलेगा। तो ये सवाल पूछा गया है, ठीक है, ये सवाल पूछा गया है। आर्टिफिशियल लेक तो यार बहुत बड़ा एक स्ट्रक्चर हो गया, रिजर्वॉयर उसका बहुत छोटा एक कंस्ट्रक्शन होती है। Reservoir is very small construction as in comparison to artificial lake, ठीक है। तो याद आपने ये ध्यान से रखना है, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए एक और पॉइंट जो आपने याद रखना है, that is Kalibangan. Kalibangan मैंने आपको बताया कहां पे है कालीबंगन, जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दो, कालीबंगन है कहां पे? Quick answer.
चलो जल्दी आंसर दीजिएगा, कालीबंगन बेटा कहाँ पे है? हाँ <clears throat> तो जो जो बच्चा राजस्थान कह रहा है बिल्कुल सही कह रहा है, कालीबंगन राजस्थान में है, ठीक है। अच्छा, काली, काली मतलब ब्लैक और बंगन मतलब बैंगल्स, है ना, ठीक है। तो काली मतलब ब्लैक और बैंगन, बैंगन मतलब बैंगल्स लगा के चलिए। So black bangles, black bangles, black bangles, ठीक है, की फैक्ट्री कालीबंगन में आपको मिलेगी। किसकी फैक्ट्री? ब्लैक बैंगल्स की फैक्ट्री आपको मिलेगी। लेकिन सिर्फ कालीबंगन इसके लिए फेमस नहीं है, कालीबंगन में एक और कमाल की चीज होती थी। यहाँ पे जो खेती होती थी ना बेटा, वो खेती इस तरीके से होती थी। मतलब जैसे आप जो है यहाँ से खेत बोएंगे, है ना, तो मिट्टी जो है दोनों तरफ इकट्ठी होती जाएगी, है ना, एक जगह रिज बन जाएगा, ये जो है ये क्या है, ये रिज है, है ना, ये फरो बन जाएगा, मतलब ये गड्ढा सा बन जाएगा, है ना, और दोनों तरफ जो है वो खेती, दोनों तरफ जो है वो आपका रिज टाइप बन जाएगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? सो द पॉइंट इज कि हमें एविडेंसेस मिले हैं कि कालीबंगन के अंदर दोनों तरफ खेती होती थी। दोनों तरफ मतलब डबल क्रॉपिंग होती थी। डबल क्रॉपिंग का मतलब क्या हुआ कि ये जो रिज है यहाँ पे तो खेती होगी और साथ ही साथ फरो में भी खेती होगी एक टाइम पे ही, डबल क्रॉपिंग। तो याद रखिएगा, ये आपने माही बिल्कुल सही कहा है, रिज फरो कल्टीवेशन होती थी। तो ये आपने सीधा इसके बारे में एकदम सटीक याद रखना है, राइट। चलिए देखिए, मोहनजोदारो की मैं बात कर रहा हूँ और मोहनजोदारो जो है आ, बोला जाए तो एक बहुत ही बड़ा विशाल प्लान्ड सिटी थी और आ, किसकी, इंडस वैली सिविलाइजेशन की। पहली हड़प्पा थी, लेकिन उसके बाद जो एक्सकावेट किया गया वो मोहनजोदारो का किया गया था। अंडरस्टूड। नाउ मोहनजोदारो के बारे में हम लोग कमाल की चीज पढ़ेंगे, राइट। ये है पूरा का पूरा मोहनजोदारो का मैप। अच्छा, आप सभी ने मोहनजोदारो फिल्म देखी है? फिल्म देखी है आपने मोहनजोदारो की? अच्छा, मतलब आप सब जो स्टूडेंट्स हैं वो कंगना रनौत के फैन हैं, है ना? कंगना रनौत के फैन है क्योंकि मोहनजोदारो ऋतिक रोशन की फिल्म थी, ऐसा है? चलो कोई बात नहीं, चलो मैं just jokes apart, so the point is कि मोहनजोदारो फिल्म में अगर आप देखते तो ऋतिक रोशन जो था वो उसका जो वेश वेशभूषा भूषा थी, मतलब उसका जो पहनावा था, that was very लो कैटेगरी का बंदा, उसने राजा महाराजा नहीं था वो, he was like very common person, है ना, राइट। जैसे अलादीन था, अलादीन की वेशभूषा जैसी थी वैसे ही उसकी भी थी। बट और वो रहता कहाँ था, याद रखिएगा, वो रहता इधर था, है ना। बट उसको एक लड़की दिख गई और वो लड़की उसको यहाँ की दिख गई और वो लड़की को देखते देखते इस एरिया में घुस गया। और जैसे ही इस एरिया में घुसा वो तो मतलब उसका तो पूरा एकदम शौक में आ गया। वो कहता है यार ये तो दुनिया ही अलग है। जैसे आपने टाइटन में वो जो क्या नाम था उसका, वो टाइटन जहाज में जब घुस गया और उसने देखा यार ये अमीर लोग और मैं तो गरीब लोग, तो उसको देखने को मतलब <laughs> हाँ, तो उसको देखने को मिला कि यार ये तो बहुत अलग दुनिया है, है ना, राइट। तो वही मैं आपको समझा रहा हूँ कि ये जो चीज़ थी, ये जो सोशल डिफरेंस था, ये जो सामाजिक डिफरेंस था, ये एग्जिस्ट करता था आपका यहाँ से यहाँ पर भी। कैसे? देखिए मोहनजोदारो का दो हिस्से थे, दो पार्ट्स थे। इनफैक्ट मोहनजोदारो नहीं, हम हर टाउन्स की बात कर रहे हैं, आप मेजरली बताएंगे बोले तो सबकी बात कर रहा हूँ, कुछ एक्सेप्शंस हैं वो मैं आपको बता दूंगा, राइट। चलिए अब फटाफट हम लोग बात करते हैं कि ये जो एरिया होता था इसे क्या कहते थे हम लोग, लोअर टाउन कहते थे। What we use to call lower town, right. So we call it as lower town, right. ये जो लोअर टाउन होता था ये बहुत ही ज्यादा लार्ज एरिया होता था, है ना, लार्ज एरिया होता था। Number one point. Number two point है, ये लोअर टाउन में गरीब लोग रहते थे या फिर आ, काम आ, करने वाले जो लोग होते थे, जो डेली काम डेली वेज वाले लोग होते थे वो कर, आ, रहते थे, मतलब कॉमन लोग रहते थे, कॉमन पीपल, राइट। मतलब आम आदमी, आम आदमी पार्टी नहीं, आम आदमी रहता था। तीसरी बात यह है कि यहाँ पे आप देखेंगे तो स्मॉल सेटलमेंट थी। स्मॉल सेटलमेंट का मतलब ये है कि यहाँ पे आपको जो कंस्ट्रक्शन दिखेगी वो बहुत ही स्मॉल लेवल पे थी, राइट। ये जो एरिया था, देख रहे हैं आप, यहाँ पे आपको रिच लोग दिखेंगे। रिच लोग कौन से लोग? जिनके पास पैसा है, पावर है, संपत्ति है और राजा है, राजा के चप, चापलूस लोग हैं, नोबल्स हैं, ऐसे ऐसे पंडित, ये सब लोग दिखेंगे। समझ आ गया, राइट, ओके। नाउ ये सारा का सारा जो एरिया है, ये देख रहे हैं आप, इतना पूरा एरिया, ये पूरा एरिया जो है, ध्यान से देखिएगा, ये क्या एरिया है, ये फोर्टिफाइड है। फोर्टिफाइड का मतलब क्या होता है, किले बंद है, मतलब बड़ी बड़ी दीवार जो है इनके सारी तरफ लगा के रखी हुई है, किले बंद है ये, ठीक है। और ये जो एरिया है, ये आपको दिख रहा है कि ये उठा हुआ एरिया है। उठा हुआ मतलब क्या, ये अपर टाउन है। क्या, it is upper town, अपर टाउन। अच्छा, ये जो अपर टाउन है इसको क्या कहा जाता था? Citadel. What we use to call citadel, understood. तो यही मोटे मोटे तौर पे सारा कुछ है। वर्किंग क्लास के लोग जो थे यहाँ पे रहते थे, है ना। सिंपल हो गया, ऑल क्लियर, डन। चलो अब ये आपको मोटे तौर पे सारी चीजें पता है तो हम इसके बारे में देख लेते हैं, राइट। जो भी मैंने आपको बताया, ये जो अब मैं आपको पढ़ के बता देता हूं जो जो हमने अभी पढ़ा। अपर टाउन जिसको क्या कहते थे? सिटाडेल कहते थे। ध्यान से सुनिएगा, सिटाडेल कहा जाता था, राइट। ये हायर होता था, आप बोलेंगे यस हायर था। स्मॉलर था, बिल्कुल सर छोटा ही था ना, अपर टाउन है तो हायर लेकिन है छोटा छोटा, है ना। वॉल्ड था, बिल्कुल सर अभी दिखा देते हैं हम लोग वॉल्ड था कि नहीं था, बिल्कुल वॉल्ड, पूरा का पूरा दीवारें लगी हुई हैं इसमें आगे पीछे चारों तरफ, वॉल्ड है कि नहीं, बिल्कुल वॉल्ड है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे कौन रहता था? इलाइट। इलाइट मतलब जो रसूखदार लोग होते थे, इलीटिस्ट क्लास, है ना, जिनके पास सब कुछ है, वो रहते थे, बिल्कुल रहते थे, है ना। चलिए ये क्लियर हो गया। लोअर टाउन है, मच लार्जर है, बहुत बड़ा एरिया था लोअर टाउन का, पढ़ लिया। लोअर टाउन जो है ये भी वॉल्ड होता था सर, बिल्कुल वॉल्ड होता था, देखा नहीं हमने, ये देख देख लो, ये भी तो वॉल्ड है, है ना, ये भी वॉल्ड है, ठीक है, ये भी वॉल्ड है। क्लियर हो गया, okay, this is also walled. और यहां पे कौन रहता था? आम आदमी रहता था। समझ आ गया। अब आप बोलेंगे सर ये सारे पॉइंट्स लर्न करने हैं कि नहीं करने, आप बताइए, सवाल पूछा जाएगा? मैं आपको बोलूंगा शत प्रतिशत पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट सवाल पूछा जाएगा। लेकिन बात यहाँ पे सिर्फ यही आएगी कि यहाँ से जो सवाल पूछेगा, ठीक है, वो टफ कैटेगरी का सवाल होगा, राइट, 99% बच्चों के लिए, लेकिन आपके लिए इजी होगा। क्यों? क्योंकि ये हमने कवर कर लिया है कि नहीं, जो बच्चा छोड़ देगा, राइट। चलिए आगे चले, क्लियर हो गया। अच्छा आ, आप ये बताइए मेरी वॉइस क्लियर आ रही है कि नहीं, क्योंकि एक स्टूडेंट कंप्लेन कर रहे हैं, जल्दी बताइएगा, my is my voice clear, जल्दी बताइए। अच्छा क्लियर है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ आ, सर आपको ये पीडीएफ मिलेगा हैंडआउट के तौर पे। मैं अभी आपको क्या करूंगा, क्लास पाँच सात मिनट और चलेगी, उसके बाद मैं उससे पहले पहले आपको हैंडआउट दूंगा। आज ये पहली क्लास है इसीलिए हम लोग थोड़ा इंटरेक्शन कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको मैं पीडीएफ की फॉर्म में हैंडआउट दूंगा, वो क्या करेंगे, वो आप अपने पास रखेंगे और उसको जितना जितना मैंने आज पढ़ा है उतना उतना आज कल की क्लास में पढ़ के आना है, और मैं आपका छोटा सा टेस्ट लूंगा, फिर हम लोग आगे कंटिन्यू रखेंगे। अंडरस्टूड? चलो नाउ यहां से मैंने आपको वो चीज बता दी कि हाँ ये इस तरीके से फीचर्स बता दिए है ना, बताया कि नहीं बताया, राइट। अब देखिए यहां से आपने याद रखना है एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। सिटाडेल के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, किसके बारे में? सिटाडेल के बारे में। नाउ सिटाडेल में मोस्ट हड़प्पन सेटलमेंट्स, ज्यादातर हड़प्पन सेटलमेंट, मैंने कहा ना कि ज्यादातर सेटलमेंट्स में आपको यही दिखेगा, upper town, lower town, citadel हो गया, कॉमन बंदा रह रहा है, इलाइट रह रहा है, बट एक्सेप्शंस तो होती हैं। एक्सेप्शंस क्या है वो उसकी बात करते हैं। उसमें आपको स्मॉल हाई वेस्टर्न पार्ट दिखेगा। अच्छा, वेस्टर्न पार्ट किसको बोला जा रहा है? स्मॉल हाई वेस्टर्न पार्ट, आप आंसर देंगे, जल्दी बताएंगे, मुझे क्विक आंसर चाहिए कि स्मॉल हाई वेस्टर्न पार्ट किसको बोला जा रहा है, बताइए बताइए। ये फिर पता लगेगा कि कितना आप ध्यान दे रहे हैं अपना क्लास में, कितना। और एक चीज याद रखो, फौज में जा रहे हो, चाहे एफकैट में जाओ चाहे CDS में जाओ, जो दिमाग का चलना है और प्रेजेंस ऑफ माइंड है, सबसे इंपॉर्टेंट वो है प्रेजेंस ऑफ माइंड। एसएसबी में भी कुछ बहुत बड़ा कमाल का खेल नहीं पूछते, सिर्फ आपसे प्रेजेंस ऑफ माइंड पूछते हैं कि आप में है वो चीज़ की नहीं। तो वही चीज़ आपकी यहाँ पर भी टेस्ट हो रही है, राइट। चलो बहुत बढ़िया, आप सब लोग आंसर दे ही रहे हो, बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। And larger lower eastern section there are variations, है ना, वेरिएशंस की बात कर रहे हैं। अच्छा, वेरिएशंस कौन सी है? वेरिएशंस आपको दो जगह दिखेंगी, एक तो है धोलावीरा और दूसरा है लोथल, राइट। पहला है आपको धोलावीरा में वेरिएशन दिखेगी, लोथल में दिखेगी। मतलब बोला गया है कि ये जो वेस्टर्न पार्ट है, जो स्मॉल हाई है, लार्जर लोअर ईस्टर्न सेक्शन है, इनमें आपको वेरिएशन देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? सबसे पहले इंटायर सेटलमेंट वाज फोर्टिफाइड। इन दोनों में आपको पूरी के पूरी जो सेटलमेंट है वो फोर्टिफाइड मतलब किलेबंद दिखेगी। इनफैक्ट इनके जो सेक्शंस हैं, इनके जो सेक्शंस है within the town were also separated by walls. अब देखो इसका मतलब क्या हुआ, अब ध्यान से सुनना, ये लास्ट चीज है, उसके बाद आपकी छुट्टी कर देंगे हम लोग। देखिए लोथल और धोलावीरा में इंटायर सेक्शन वाज फोर्टिफाइड, ये पूरा का पूरा फोर्टिफाइड है, ठीक है, ये तो समझ गया मैं। लेकिन जो इनके अंदर जो जो घर वर बने हैं, सारे के सारे घर बने हैं, वो भी फोर्टिफाइड है। यहां पर भी फोर्टिफिकेशन है, ठीक है, यहां पर भी फोर्टिफिकेशन है, इस तरीके से बना हुआ है, मतलब सारा का सारा ही फोर्टिफाइड एरिया है। तो अब आप समझे क्या है, मतलब ये है कि सवाल ये पूछा जाएगा, जो मैं अभी आपको बता रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, कि पूछा जाएगा कि Majority of Harappan towns, majority of Harappan towns में ये फॉर्मेट फॉलो किया जाता था। That was, uh, ये जो मैंने आपको बताया वेस्टर्न पार्ट लोअर हाई है इस तरीके से और ईस्टर्न पार्ट इस तरीके से, but there were variations. Which of the following Harappan sites were having those variations? Which of the following Harappan sites were having those variations? Answer दोगे कि नहीं दोगे? आंसर दोगे? हाँ ठीक है, सो राइट, हाँ, तो धोलावीरा एंड लोथल, अंडरस्टूड। तो ये आपने याद रखना है, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो सो, uh, आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे, आगे मैं आपको एक मोटा मोटा आइडिया दे देता हूँ क्या पढ़ने वाले हैं। बड़े सिंपल चीज़ें पढ़ने वाले हैं यार। अर्बन, uh, एक अर्बन सिविलाइजेशन क्या होती है, जहाँ पे सारी व्यवस्था ठीक से होती है। ऐसा ना हो कि दिल्ली में थोड़ी सी बारिश आ जाए तो मतलब सब पानी जो है वो फैल रहा है, गाड़ियाँ डूब रही हैं, इस तरीके से नहीं। सिंधु घाटी सभ्यताओं का अर्बन इसलिए कहा जाता था क्योंकि, क्योंकि वहाँ पे सारी चीज़ें व्यवस्थित थी। That means वहाँ पे जो मतलब जो रोड्स और स्ट्रीट्स होती थी वो बहुत तरीके से बनाए जाते थे। वहाँ पे जो भी पानी है उसको नालियों के थ्रू जो है बहाया जाता था ताकि रोड के ऊपर पानी ना बहे, है ना। और जितना भी घरों का कचरा होता था उसको बहुत व्यवस्थित तरीके से उसको ख़त्म किया जाता था, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम लोग कल की क्लास में पढ़ेंगे। ये आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। This is what we call, क्या कहते हैं इसको, हाँ देखिए मोहनजोदारो में वो जो ऋतिक रोशन की जो थी, चाहने चाहता था जिस महिला को, वो महिला ने एक गाना गाना शूट किया था, है ना, और वो महिला नीचे उतर रही थी, तो वो माहौल था रिचुअल्स का, मतलब वो एक ऐसा टाइम था, त्योहार का टाइम था, त्योहार सेलिब्रेशन किया जा रहा था। तो वो मोहनजोदारो का ही ये ग्रेट बात है, मोहनजोदारो का ग्रेट बात है जिसको रिचुअल्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, नॉट कि राजा को नहाना है तो यहाँ पे नहा लेगा, है ना, ऐसा नहीं था। समझ आ गया? ठीक है। सो आज की क्लास में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे, कल से हम लोग और एडवांस तरीके से पढ़ेंगे। सिर्फ आपने संतुष्टि रखनी है कि चलना है तो पूरे शिद्दत से चलना है। किसके साथ चलना है? मेरे साथ चलना है। मैं आपको आपकी नैया पार कराऊंगा। लेकिन बात ऐसी है बेटा कि बुद्धा जी ने भी कहा है, बुद्धा जी ने भी कहा है कि कोई भी अपने सेल्फ एफर्ट से आपको भगवान भी आपकी नैया पार नहीं करा सकते। तो आप याद रखिएगा, आपका अगर सेल्फ एफर्ट होगा तब मैं आपकी नैया पार कराऊंगा, है ना। बुक सजेस्ट सजेस्ट कर दो। देखो भाई आकाश, मैं कोई बुक सजेस्ट नहीं करूंगा, मैं आपको ये नोट्स बोलूंगा, इनको फॉलो करो, आपका काम बनेगा। कोई बुक की बात आज से मेरे से कोई करेगा नहीं, बिकॉज मैं नहीं चाहता कि आप यहाँ पे भी पढ़ो और कोई अपना एक्स्ट्रा एफर्ट लगाओ और बुक्स बुक्स पढ़ो, कोई फ़ायदा नहीं होगा, राइट। चलो इसके जस्ट पहले पाथ देखो, जो मैं सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ उसके लिए मैं आपको कोई रिकमेंड बुक नहीं करूंगा, बात खत्म, ठीक है। इससे पहले वाला क्या बता दूं मैं आपको, इससे पहले वाला, इससे पहले वाला कुछ क्या था, हाँ सिटाडेल, आई थिंक ये तो मैंने आपको बता दिया। वेरिएशन का है, धोलावीरा और लोथल के अंदर वेरिएशन है, मतलब जो एक आपको वेस्टर्न टाउन ईस्टर्न टाउन मिलेगा, है ना, तो ये सभी में सेम है, बट वेरिएशन आपको धोलावीरा लोथल में मिलेगा। बाकी ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें हम लोग कल की क्लास में पढ़ेंगे, एवरीथिंग कि मतलब जो जैसे चंडीगढ़ आप देख लो, चंडीगढ़ की सड़कें आपने कभी देखी होंगी तो आपको पता चल जाएगा कि वो प्लान्ड सिटी है, तो वहाँ पे सड़कें देख लो, वहाँ पे सीवरेज सिस्टम देख लो, सब कुछ प्लान्ड है। वैसा ही सिस्टम यहाँ पर था, सिंपल, राइट। चलो अब आ, इसका पीडीएफ मिल जाएगा, अभी मैं हैंड आउट आपको अपलोड कर रहा हूँ। पीडीएफ कब मिलेगी, सब कुछ समझ आ गया, ठीक है, बिल्कुल, थैंक यू यार। Was saying that as a book for CDS. देखो यश, जो आपके काउंसलर, जो अड्डा के काउंसलर बात कर रहे होंगे, वो ये बात कर रहे होंगे कि आपके पास जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की जो बुक है वो आई वुड हाईली सजेस्ट कि वो आप ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन वो तब लेंगे जब आप ये चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि पहले वो भी किताब ले ली, ये भी पढ़ पढ़ रहे हो और बीच में बहुत ओवरलोड हो गया, राइट। बट वो बुक जो है वो अच्छी बुक है, वो मैंने खुद पर्सनली चेक किया है, तो वो आप बुक जो है उसको प्रेफर कर सकते हो थोड़े टाइम के बाद, राइट। तो उस बुक को लेने के लिए आप कर क्या सकते हो, उस बुक को लेने के लिए आपने सिंपल ये रेफरल कोड जो है, इस कोड को इस्तेमाल नहीं करना है, आपने Y five eight eight S वाले रेफरल कोड को इस्तेमाल करना है, सिंपल एज इट इज, ठीक है, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। चलो डन। चलो मैं आपका हैंडआउट अभी अपलोड कर देता हूं और आप हैंडआउट पढ़िए, कल नेक्स्ट क्लास के अंदर मिलेंगे, ठीक है। चलो थैंक यू। और जस्ट अ सेकेंड, हैंडआउट मैं अपलोड करता हूं आपको।